Hello student, class 9th, subject maths, exercise 12.2 ठीक है बीटा, आज इस exercise को हम लोग solve करेंगे by heaven's formula आईए हम लोग देखते हैं Question number first A part in the shape of a quadrilateral A, B, C, D, height, angle C 90 degree A, B 9 meter B, C 12 meter, C, D 5 meter and A, D 8 meter How much area does it occupy? अब आप देखो बटाई ये quadrilateral है जो A, B, C, D के shape में है इनकी sides आपके ये दिये गए हैं अब आप देखिए कोई भी ये ऐसा आपको formula नहीं मालूम है जिससे इस quadrilateral का area निकाल सके है ठीक है? तो इसको एक diagonal जैसे B, D, ये diagonal हमने joint कर दिया तो अब ये दो triangle बन गए हैं ठीक है? दो triangle हो गए और दोनों triangle का area निकाल करके add कर दें तो पूरा quadrilateral का area हमें मालूम हो जाएगा ये ही इसमें आपको निकालना है अब आप देखिए सबसे पहले आपका जैसे ये B, C, D area इसका निकालना है तो ये यहाँ C पर 90 degree है तो ये हम जानते हैं 1 by 2 base into height तो इससे हम ये तुरंट इसका B, C, D area इस triangle का निकालना है 1 by 2 base into height तो 1 by 2 5 into 12 equal 30 meter square अब इसको निकालना है तो इसमें आप देख रहो दो साइट मालूम है लेकिन B, D नहीं मालूम है तो सबसे पहले आपको क्या करना पढ़ेगा B, D निकालना हो अब B, D की length हम कैसे निकाल पाएंगे यहां तो निकाल नहीं पाएंगे लेकिन आपका first triangle जो है अगर देखें तो यह आपका right angle triangle बन गया था ठीक है तो right angle triangle में बटा आप देखो यह हम पाइधागोरस theorem अपलाई करके यह B, D निकाल सकते है तो B, D square equal या B, D equal under root C, D square plus B, C, square ठीक है तो 5 का square plus 12 का square ठीक है यह add किया तो 169 इसका square roots 13 यह B, D आपका क्या हो गया 13 अब हिरोंस formula से इसका area निकाल लो A, B, D का ठीक है तो A, B, D का हिरोंस formula से यह 9 plus 8 plus 13 by 2 यह 15 यह semi perimeter आपका small S हो गया ठीक है अब हिरोंस formula under root S S माइनस A, S माइनस B, S माइनस C यह हम जानते हैं value put किया 15, 15 माइनस 9, 15 माइनस 8 ठीक है और 15 माइनस 13 इनको solve किया आपका यह आगया कितना आगया यह 35.5 meter square तो area quadilateral area आप A, B, D प्लस area आप B, C, D यह दोनों area को add कर लिया तो add करने पर आपका आगया 65.5 meter square यह approach है ठीक है बाटा इस तरीके से यह हमें solve करना है आए question number 2 find the area of quadrilateral A, B, C, D in which A, B equal 3 cm, B, C equal 4 cm, C, D equal 4 cm, D, A equal 5 cm, and A, C equal 5 cm, ठीक है यह आपको दिया गया है और quadrilateral का area निकालना है ठीक है तो क्या आप लोग इसको निकाल सकते हो यह आप इस question को उसी तरीके से आप देखो जैसे first question है उसी तरीके से दोनों triangle का area निकालना है बटा और दोनों के area को add कर दोगे total area is quadrilateral का मालूम हो जाएगा इसमें आप देखो AC भी दिया है diagonal A दे दिया है ठीक है इसमें ऐसा नहीं है कि आपको निकालना पड़ेगा तो एक triangle यह है जिसकी तीनों साइटे मालूम है यह भी triangle है जिसकी तीनों साइटे मालूम है दोनों का area ही रोस फार्मूला से आप निकालो और इसके आँज calculation करो ठीक है question number 3 राधा मेट एपिक्चर आप एन एरोप्लेन बिद कलर्ड पेपर as shown in figure point the total area of the paper used अब इसका total area आपको बताना है ठीक है area of triangular ठीक है अब इसमें आप देखो यह जो आपका दिया गया है तो इसको एक काम करो बिटा आप numbering कर लो ठीक है जैसे यह first part फिर यह second part फिर यह आपका third part हो गया इसको ऐसे आपका यह fourth part यह fifth part अब प्रतेक का area प्रतेक part का area निकाल करके अब आइड कर दें तो यह हमारा जो है टोटल इस जो picture बना हुआ है aeroplane इसका हमें क्या होगा area मालूम हो जाएगा अब आईए आपका जैसे first area का तो यह आईसो सेलर स्टेंगिल आपका दिखा इसका आप यह side 5 यह side 5 और यह आपका 1 cm है ठीक है तो इस तरीके से small semi perimeter 5 plus 5 plus 1 by 2 equal 5.5 cm अब इसका area निकाल लिया hierons formula से ठीक है value put करोगे calculate करोगे यह calculation अब तुम्हें ही करना है calculation यहाँ लिखा हुआ है बट आप calculation खुद करो ठीक है बटा तो यह area आपका मालुम हो गया अब आप देखो दूसरा part है आपका एक rectangle दिख रहा है ठीक है जिसकी length यहां से यहां तक 6.5 cm है यह 1 cm है तो इसका area कितना हो गया यह आप देखो 6.5 into 1 equal 6.5 cm इसका area हो गया third part आप देख रहे हो कि यह आपका क्या हो गया है trapezium के shape का और trapezium हो गया अब trapezium का area यह हम लोग 1 by 2 sum up parallel side into height करके इसको निकाल सकते हैं तो आप देखें यह formula यह हम लोगों ने यहां AE यह height perpendicular AE E point है यहां AE यह निकाल लिया अब आप AE हम लोग कैसे निकालेंगे यह आपको दियान देना है इन पाइदागोरा triangle से ADE में angle E 90 degree AD square ठीक है AD square equal DE square plus AE square AE square equal AD square minus DE square AE equal under root AD square minus DE square तो AE के place पर यह हमने लिख दिया अब parallel 1 by 2 1 plus 2 यह नीचे की side जो थी 2 और यह उपर 1 यह parallel थे ठीक है अब इसमें देखिए AD आपका 1 है और यह आपका 0.25 क्यों यह आपका पूरा 2 था और 1 आप में यह यहां से यहां तक हो गया subtract हो गया आइसो सेलेस्ट्रेपियम है तो यहां से DE और यहां से इतनी यह distance दोनों क्या होगा सेम होगा ठीक है तो उसका हाप कर लिया तो यह नहीं हाप कर लिया अब आप देखो इसका हाप कर लिया तो यह 0.5 आया ठीक है 1 का हाप यह नहीं 0.5 उसका square 0.25 इसको simplify किया तो आप देख रहे हो कि यह simplify करने के बाद यह इतना centimeter square आपका आ गया यह आपको यह third part का area हुआ ऐसे आप देखो यह set जो fourth और fifth है ठीक है दोनों एक similar है दोनों आपके क्या है same है और यह आप देखो यह एक यहां जो है right angle टैंगिल बन जा रहा 1 by 2 based into height इस टैंगिल का into 2 कर दें तो यह भी आपका मालूम हो जाएगा तो इस तरीके से 2 into 1 by 2 into 1.6 into 6 calculate किया तो 9 centimeter अब सभी के area को एट कर लिया तो 99.28 centimeter square इसका area आगया ठीक हो गिया बेटा question number 4 यह triangle and a parallelogram have the same base and the same area if the side of a triangle or this, this and the parallelogram stands on the base this find the height of the parallelogram यह आपको height निकालना है ठीक है तो same base same बने हुए है तो दोनों का area क्या होगा equal होगा तो पहले आप इस triangle का area या आप निकालोगे by heron's formula क्योंकि iscalent triangle ठीक है तो heron's formula से area निकालने के बाद यह आपका आगया कितना 336 centimeter square ठीक है अब यही area आपका किसका है यह इस parallelogram का भी area है ठीक है तो parallelogram का area हम जानते हैं base into height base आपका 28 है और height यह निकालना है ठीक है तो height यह 28 into height equal 336 height equal 12 centimeter यह आपको solve करना है ठीक है question number 5 यह देखो यह rhombus saved field has green grass for 18 cows to graze if each side of a rhombus is 30 meter and its longer diagonal is 48 meter how much area of grass field will each cow is getting अब आप आप देखे इनकी सब के sides a, b, c, d जो आपका rhombus है उनका सब का side जो है 30 meter तिया है diagonal एक diagonal आपका जो है 48 meter तिया है ठीक है which divides the rhombus a, b, c, d into two congruent triangle ठीक है तो एक का area निकाल दो into two कर दो अपने आप आप मालूँ हो जाएगा तो एक का area ये आप जो है कैसे निकालोगे हिरोन्स फार्मूला से ठीक है तो ये जैसे 30, 30, 40, 8 और बाइ 2 कर दिया तो semi perimeter rectangle का मालूँ हो गया 54 अब area आप निकाल लो देखे area आप दोनों पूरे rhombus का a, b, c, d ये equal to into area of triangle a, b, c ठीक है चुकि दोनों area आपस में equal है तो ये 2 under root s s-a, s-b, s-c हिरोन्स फार्मूला का यूज किया calculate किया 864 meter square ये आपका area आ गया ठीक है अब आप देखे field level for 18 cows ठीक है इतना है तो हर एक cows के लिए कितना होगा इसको 18 से आप क्या करो divide करो तो ये आपका जो है answer हो जाएगा ठीक है ये question number 5 अब आते है question number 6 देखे an umbrella is made by stitching triangular pieces of cloth of two different colors each piece is measuring 20 cm 50 cm 50 cm how much cloth of each color is required for the umbrella अब आप देखे ये जो है जो आप देख रहो ये एक triangular shape में इसका दोनों साइड ये आइसो सेलस triangle के फार्म में और बेस आपका क्या हो जा रहा 20 cm तो ये आइसो सेलस एक triangle का area हम निकाल ले ठीक है एक का निकाल ले एक का निकालेंगे फ़ले semi perimeter तो ये आपका क्या हो गया 60 cm ये उनस फार्मूला लगाया तो ये आपका जो है कितने हो गया एक का area आपका ये मालूम हो गया according to question there are 5 pieces of red color and 5 pieces of green color red color के भी 5 होंगे और green के भी होंगे तो इसमें इस area में 5 से हम multiply कर दे तो red मालूम हो जाएगा और दूसरे भी 5 है और सेम 5 से multiply कर दे तो green भी मालूम हो जाएगे तो दोनों का area आपका total जो इस pieces जो है इस type color के आपके area थे वो दोनों हमें ये मालूम हो जाएगे ठीक होगे बटा अब आप देखिए question number 7 a kite is in the shape of a square and an isocellus triangle of base 18 cm and side 6 cm each is to be made of three different shapes as shown in figure how much paper of each side has been used in it अब आप देखिए ये जैसे आपका एक rhombus है ठीक है अब इसमें side हमें नहीं मालूम है diagonal दोनों मालूम थे ठीक है ये ये आपके diagonal मालूम है और दोनों diagonal equal है तो ये हम जानते हैं diagonal bisect करते हैं इस अदर एट ये 90 degree पर तो अब 90 degree पर अब आप देखिए ये आपका एक triangle जैसे ये हमने ले लिया तो यहाँ ये 90 degree 32 का half 16 ये हो जाएगा ठीक है और ये side ये हमें निकालने हैं किस से ये जो है हमें निकालने हैं इसकी side निकाल सकते हैं ठीक है उसके बाद ये हम जो है aaron's formula से भी इसका area ये निकाल सकते हैं ठीक है ये square है ठीक है तो square एक side हमें मालूम हो जाएग तो अपने आप ये मालूम हो जाएगा ठीक है ये square अब आप देखिए अच्छा माल लिजे वैसे भी ये आप इस तरीके से निकालो जाएगा जैसे ये triangle ये आपका shaded जो green color का है ये triangle हो जा रहा है ठीक है और इस triangle में ये आपका 32 है इसकी side आप ये माल लो ये इसका भी माल लो तो a square प्लस a square इकोल 32 का square solve किया a square इकोल 50 पाइफ हंड़ ट्वैल ये आपका centimeter square आगया square का area पूरा आपको मालू हो गया ठीक है ये आप इस तरीके से निकाल सकते है पूरा square का area तो अब ये देखिए दो पार्ट में divide है तो इसका half कर दीजे ठीक है half कर दीजे तो ये आपका क्या हो गया ये 256 centimeters shaded और दूसरा 256 non shaded ठीक है अब इसी तरीके से ये 3rd ये आपका है ये भी आपका क्या है ये इसमें कह रहा था कि ये इसको देखो triangular base each base 8 और side 6 है ठीक है ये आप देखिए इसके 6 और 6 यहाँ है और ये base 8 है तो ISOCellas triangle ये भी हो गया अब हिरोंस formula से इसका 3rd का area निकाल ले ठीक है तो S इसमाल S equal ये 6 प्लस 6 प्लस 8 बाइ 2 equal 10 हो जाएगा ठीक है अब ये bylo put करोगे calculate करोगे ये आपका क्या आगया answer हो गया ठीक है ये आपको खुद करना है बेटा calculation इसलिए मैं calculation पर discuss महीं कर रहा हूँ ठीक है question number 8 ये floor design on a floor each made up of 16 tiles each are triangular the side of the triangle being 9 cm, 28 cm and 35 cm find the cost of pulsing the tiles at the rate of 50% per cm square ठीक है अब आप देखो बेटा इसका ये cost होताने है अब हर एक triangular के shape में है जैसे ये triangular के shape में है ठीक है तो इनका पहले क्या करना है इनका हम area निकालने है जैसे एक triangle का area निकालने है और कैसे निकालेंगे ये आप जो है हेरोंस फार्मूला से तो एक हेरोंस फार्मूला से इसका area आपका एक triangle का आ गया कितना यानि एक tiles का 88.2 cm square अब ऐसे कितने tiles है 16 तो 16 से multiply कर दोगे ठीक है तो ये total area मालूम हो गया अब देखो 1 cm square जो है area 1 cm square area का cost है 50 पैसे तो जितना area आपका आया है उसमें क्या करोगे 0.50 से यानि 50 पैसे से multiply कर दोगे तो इस तरीके से आपका आ गया 705 पूपीश और 60 पैसे ठीक है ये एक टाक से है ठीक होगे बैटा ये इस तरीके से ये solve करने है अब आप देखे Question No.9 A field is in the shape of a tripidium whose parallel sides are 25 meter and 10 meter the non-parallel sides are 14 meter and 13 meter point the area of the field इस area का आप जो है इस field का area निकालना है अब आप देखो क्या करना है A, B, C, D, A, T, P, G, M है क्या करें इसमें देखो B से A, D के parallel एक line दाकर लिया ठीक है तो इस तरीके से ये हम देख रहे हैं A, B, E, D ये आप पक्या हो जाएगा parallelogram हो जाएगा ठीक है अब parallelogram हो गया और दूसरा ये आपक्या हो गया एक ISO से triangle हो जाएगा इस के parallel triangle अब आप देखो जैसे इसका जो है हमें क्या निकालना है इस B, E, C का area निकाल ले इस के parallel triangle है ठीक है तो इसका area कैसे निकालेंगे ये आप देखो Hieron's formula से इसका area निकालेंगे ठीक है तो इसका 13 और ये आपका 15 ये 14 ये 15 कैसे आया ध्यान रखना जब ये parallel side है तो हम जानते हैं parallelogram में opposite sides equal होते है 10 ऊपर है तो 10 नीचे भी होगा ठीक है तो ये इतनी distance हमारा क्या होगा 25-10 equal 15 हो गया है ठीक है ये 15 हो गया अब ठीक है तो इस तरीके से B, E, C triangles का क्या किया area हम लोगों ने निकाल लिया ये 84 meter square ठीक है अब इसका क्या करना है ये height मालूम हो जाए हमें ये MB इसकी height मालूम हो जाए अब आप देखें इस triangle का area ये 1 by 2 base into height भी होगा ठीक है जो 84 area है तो ये आप जो है 1 by 2, 15, 15 into BM equal 84 अब आप देखो इसमें क्या करोगी इसको simplify किया तो BM आपका आगया है 11.2 meter आगया अब इस trapezium पूरे trapezium का area निकालना है तो किस से निकाल लोगे हम जानते हैं formula trapezium का 1 by 2 sum up parallel side into height ठीक है तो sum up parallel side AB plus CD height आपका BM value रख दिया calculate किया और इस तरीके से 196 meter square इसका area आगया तो बेटा इस तरीके से ये chapter आपका समाथ हुआ आज इतना ही Thank you बेटा